हाय, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइज़ आज का जो हमारा टॉपिक है, यानी कि जिस सब्जेक्ट को हम स्टडी करेंगे वो है हमारा रीडिंग एंड स्पीकिंग स्किल। तो देखिए, इससे पहले हम लोगों ने इस बुक के ऑलमोस्ट सभी टॉपिक को क्लियर कर लिया था, बट आज की वीडियो में हम ये जो हमारा बुक है इसके ब्लॉक थ्री के जो फर्स्ट यूनिट है कम्युनिकेशन स्किल, उसको हम पढ़ेंगे। यानी कि हम पूरा डिटेल में कम्युनिकेशन स्किल क्या होता है और ये क्यों ज़रूरी है, इस चीज़ को हम जानेंगे आज की वीडियो में। तो देखिए, फर्स्ट अगर हम बात करें तो कम्युनिकेशन क्या होता है, सिंपल में बातचीत, हिंदी में अगर हम लोग बोलते हैं। इसका डेफिनेशन में आप लिख सकते हैं कि ये जो है एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू हम अपने मैसेज को, अपने आइडिया को या फिर अपने नॉलेज को हम एक तरह से सेंड करते हैं और रिसीव करते हैं। यानी कि सिंपल लैंग्वेज में अगर हम बोले तो कम्युनिकेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके थ्रू हम अपने बातचीत को, हम एक तरह से अपने आइडिया को, अपने नॉलेज को हम एक तरह से एक पर्सन से लेते हैं और फिर देते हैं। अब हम ये जानते हैं कि कम्युनिकेशन कितने टाइप के होते हैं। तो मोस्टली हम इस वीडियो में चार या पांच जो कम्युनिकेशन होते हैं उस पर हम बात करें। जैसे हमारा पहला जो कम्युनिकेशन है वो है हमारा वर्बल कम्युनिकेशन। ये जो है इसमें एक तरह से हम बातचीत के थ्रू अपने आइडिया को, अपने नॉलेज को हम दूसरे पर्सन को शेयर करते हैं। यानी कि एक तरह से आप बोल सकते हो हम फेस टू फेस इंटरेक्शन करते हैं, बातचीत करते हैं, फ़ोन पे भी हम कॉल करते हैं और एक तरह से हम वीडियो कॉन्फ्रेंस करते हैं। इसके थ्रू हम एक तरह से यानी कि सिंपली हम वर्ड के थ्रू जो बातचीत करते हैं उसे हम वर्बल कम्युनिकेशन कहते हैं। अगला जो टाइप है कम्युनिकेशन का वो है हमारा नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। ये जो टाइप है इसमें मोस्टली हमें शब्दों की ज़रूरत नहीं होती है। हम एक तरह से बिना बोले अपनी बातों को, अपने आइडिया हम शेयर करते हैं। लाइक हम अपने बॉडी लैंग्वेज के थ्रू या फिर हम एक तरह से साइलेंट रहकर भी हम अपने बॉडी के थ्रू यानी कि इशारों के थ्रू भी हम बात कर सकते हैं। यानी कि ऐसे आपने बहुत टाइम देखा होगा कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक तरह से इशारों के थ्रू बहुत सारी चीज़ें कर देते हैं। लाइक अपने बॉडी मूव के थ्रू, यानी कि उन्हें शब्दों की ज़रूरत नहीं होती है, वो अपने बॉडी लैंग्वेज के थ्रू भी बहुत सारी चीज़ों को एक्सप्रेस कर देते हैं। अगला जो टाइप है कम्युनिकेशन का वो है रिटन कम्युनिकेशन। देखिए इसमें क्या होता है, इसके नाम से आपको पता चल रहा है कि रिटर्न यानी कि लिखने के द्वारा, लेटर के थ्रू यानी कि राइटिंग के थ्रू हम अपने आइडिया को, अपनी फीलिंग को हम शेयर करते हैं। और जैसे मान लीजिए कि आपको किसी को कुछ बताना है और आप उससे बात नहीं करना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आप उससे लेटर लिख सकते हैं, यानी कि लिख के आप उसको कुछ भी बता सकते हैं। तो इसमें मोस्टली हम लोग लिख कर बात करते हैं, जैसे कि ईमेल के थ्रू हो गया, लेटर हो गया, रिपोर्ट हो गया।
या फिर अदर जो सोशल मीडिया पोस्ट होते हैं उसके थ्रू। तो देखिए ये क्या होता है, समटाइम हम अपने फ्रेंड लोग से गुस्सा होते हैं तो हम क्या करते हैं, सोशल मीडिया पे पोस्ट करते हैं, दिखाते हैं, हम जो भी अपनी फीलिंग को शेयर करते हैं। तो ये रिटर्न फॉर्म में होता है, लिख के हम एक तरह से अपनी फीलिंग को या फिर अपने आइडिया को हम एक तरह से शेयर करते हैं। अगला जो टाइप दिया गया है कम्युनिकेशन का वो है हमारा विजुअल कम्युनिकेशन, यानी कि देखकर हम एक तरह से बातचीत करते हैं। तो देखने का मतलब आँखों से देखकर आप बोल सकते हो, बट उसमें शब्दों का यूज़ नहीं होगा, उसमें एक तरह से हम इमेज के थ्रू बातचीत करेंगे। यानी कि समटाइम क्या होता है ना कि देखिएगा कुछ बच्चे जो होते हैं या कुछ क्या बहुत सारे लोग जो होते हैं फ़ोटो या फिर डिफरेंट टाइप के जो इमेज होते हैं ना उसके थ्रू वो अपने मैसेज को पहुँचा देते हैं। यानी कि हम अपने आइडिया को, अपनी फीलिंग को एक तरह से दिखाकर, यानी कि किसी फ़ोटो के थ्रू एक तरह से हम अपनी फीलिंग को देख सकते हो कि हम फ़ोटो के थ्रू दिखाते हैं। यानी कि हम कुछ ऐसा ड्राइंग वगैरह क्रिएट करते हैं जिसमें बहुत सारी चीज़ें जो होती है वो समझने वाली होती है। यानी कि बिना लिखे और बिना बोले भी हम एक तरह से दिखाकर चीज़ों को समझा सकते हैं। तो स्पेशली ये इसमें फ़ोटो होते हैं, कुछ एक तरह से वीडियो होते हैं ऐसे। अगला जो हमारा कम्युनिकेशन का जो मेथड है वो है हमारा ऑडिटोरियल कम्युनिकेशन। एक तरह से सुन के भी हम एक तरह से चीज़ों को पता लगा देते हैं, यानी कि आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट सुन के भी चीज़ों को समझ सकते हो। और इसमें जो इंक्लूड होते हैं जैसे कि म्यूज़िक हो गया, स्पीच हो गया, यानी कि कोई लेक्चर हो गया या फिर कोई भी साउंड हो गया, ऐसे आप बोल सकते हो, जो कि आपको बहुत सारी चीज़ों को समझा देता है। तो सिंपली ये तो हम लोगों ने चार पांच जो है मोस्ट जो कम्युनिकेशन के टाइप होते हैं जिसके थ्रू हम अपनी आइडिया को शेयर करते हैं। सो नाउ अब हम ये जानते हैं कि कम्युनिकेशन स्किल होता क्या है और ये इतना क्यों ज़्यादा ज़रूरी है अभी के टाइम में, आप बोल सकते हो। तो अभी तक हम लोगों ने जाना कि कम्युनिकेशन क्या होती है, बट अब हम बात करें कि कम्युनिकेशन स्किल, ये जो स्किल वर्ड जो आ रही है ना, ये इसको चेंज कर रही है। यानी कि स्किल का मतलब क्या होती है, कला। अब देखिए हर इंसान के अंदर डिफरेंट टाइप के कला होते हैं, डिफरेंट टाइप के स्किल होते हैं। तो ये कम्युनिकेशन स्किल क्या होता है, तो सिंपली में अगर हम लोग बोले तो ये एक क्षमता होती है जो कि हमें बहुत ही इफेक्टली अपने आइडिया को एक तरह से शेयर करने में मदद करती है, जिससे लोग जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाते हैं। अब मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल से समझाऊं तो मान लीजिए दो पर्सन है, एक जो है बहुत ही ब्यूटीफुली अपनी बातों को प्रेजेंट कर रहा है लोगों के सामने और लोग उसकी बातों को एकदम ऐसे समझ रहे हैं कि वो बहुत अच्छा बात कर रहा है, है ना। यानी कि उसका जो स्टाइल है, समझाने का जो तरीका है ना, वो बहुत ही इफेक्टिवली है। और दूसरा जो पर्सन है जिसे बात करने की तमीज़ नहीं है, यानी कि वो अच्छे से बात नहीं कर पा रहा है, उसका जो आइडिया है ना वो एकदम क्लियर है, लेकिन उसे समझाने का तरीका नहीं पता, यानी कि शब्दों को कैसे समझाया जाए उसको नहीं पता। तो उस कंडीशन में जो है फर्स्ट जो पर्सन है जिससे अपनी बातों को समझाना अच्छे से आता है, उस पर्सन की लोग ज़्यादा वैल्यू करेंगे। और जो इंसान सब जानता है लेकिन उसे अपने आइडिया को शेयर करने का एक अच्छा सा स्किल नहीं पता है, तो इसे ही हम लोग बोलते हैं कम्युनिकेशन स्किल। यानी कि सिंपल में ये एक क्षमता होती है जिसके थ्रू हम एक बहुत ही इफेक्टिव वे में हम अपने आइडिया को, अपनी बातों को समझाते हैं लोगों को। अब हम ये जानते हैं कि ये स्किल हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, स्पेशली अभी के टाइम में लोग इसको क्यों इतना वैल्यू दे रहे हैं और क्यों इतना काम कर रहे हैं इस स्किल पे। तो देखिए, ये जो है एक तरह से हमें एक स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। यानी कि अगर आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छी है तो आप एक बहुत अच्छे स्ट्रॉन्ग रिलेशन बना सकते हैं, चाहे अपने फ्रेंड से बनाएँ, चाहे आप अपने जहाँ पर काम करते हैं वहाँ पर किसी भी पर्सन से आप अच्छा रिलेशन बना सकेंगे। इसका रीज़न ये है कि आप अपने आइडिया को और या फिर लोगों को बहुत ही अच्छे से समझा सकते हैं। अगला जो रीज़न है वो है कैरियर सक्सेस। यानी कि मान लीजिए आपको बहुत अच्छे से बातों को, अपनी आइडिया को दूसरे को समझाने आता है, तो ये जो चीज़ है ना आपके कैरियर को बिल्ड करने में भी काफ़ी हेल्प करेगी। अब मान लीजिए आप जो है एक तरह से कोई ऑफिस में काम कर रहे हैं, डिफरेंट लोगों से आप मिल रहे हैं और आप बहुत ही अच्छे से उनसे कोलाबरेट कर रहे हैं, अच्छे से बातों को समझा रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा चांस है कि आप जो है लाइफ में बहुत ग्रो करेंगे, आप बहुत ही जल्दी ग्रो करेंगे। तो ये हमारे कैरियर को भी बिल्ड करने में हेल्प करता है। अगला जो रीज़न है वो है पर्सनल ग्रोथ। ये हमें एक तरह से पर्सनल ग्रोथ में भी काफ़ी हेल्प करता है। हम अपने लाइफ के एक तरह से बहुत सारे डिसीज़न को, बहुत सारी चीज़ों को समझा पाते हैं दूसरे पर्सन को। अगला जो रीज़न है वो है हमारा प्रॉब्लम सॉल्विंग। अब मान लीजिए कि एक तरह से दो लोगों के बीच में लड़ाई हो रही है और तीसरा जो पर्सन है जो कि अच्छे से चीज़ों को समझा पा रहा है, तो वहाँ पर एक अच्छा कम्युनिकेशन यूज़ करके वो एक तरह से उन दोनों के बीचों की लड़ाई को कम कर सकता है। यानी कि वो अपनी लाइफ के प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर सकता है और साथ में ऐसा कभी सिचुएशन आए लड़ाई का या फिर कोई भी ऐसा कंडीशन आ जाए जिसको वो अच्छे से अपनी बातचीत से समझा सकता है और उस प्रॉब्लम को दूर कर सकता है। तो ऐसे आप समझ सकते हो। तो ये जो है कुछ बेसिक पॉइंट है जो कि हम अपने जब कम्युनिकेशन स्किल पे काम करते हैं, उसको अच्छा बनाते हैं, तो ये सारे फ़ायदे हमें मिलते हैं। इसलिए अभी के टाइम में या फिर कभी भी कम्युनिकेशन स्किल को इम्प्रूव करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, चाहे वो आपका पर्सनल रिलेशन हो या फिर आप एक तरह से कहीं वर्किंग काम कर रहे हैं। तो ये जो स्किल है आपको हर प्लेस पे बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो इसीलिए अभी के टाइम में आपने सुना होगा कि बहुत सारे लोग एक तरह से कम्युनिकेशन स्किल पे काम करा रहे हैं, बहुत सारे चार्जेस लेते हैं, एक तरह से कोर्स कराते हैं, एक तरह से पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती है। ये सब बेसिकली आपको एक तरह से अच्छा बनाती है। तो I hope आपको ये टॉपिक अच्छा लगा होगा, जो कि कम्युनिकेशन स्किल क्या है मैंने बहुत ही ईजी वे में समझाने का ट्राई किया। एंड thanks, और वीडियो अच्छा लगे तो please like, comment and please subscribe this channel.